हाँ, नमस्कार दोस्तों, आज का रियल एस्टेट का अपना टॉपिक रहेगा हाई राइजेस बहुत बिक रही हैं, लोग बड़े शहरों में हाई राइज लेते हैं। तो टॉपिक है which floor you should select in a high rise. बड़ी ट्रिकी चीज़ है, मैं बताना चाहता हूँ, क्योंकि इससे पहले मैं बताऊँ कि कौन सा लेना चाहिए, मैं आपको ये बताना चाहूँगा कि जब भी प्रोजेक्ट डिज़ाइन होता है और उसके अलग अलग टावर लॉन्च होते हैं, और आपको पता है आज के दिन सारे टावर्स एक बार में लॉन्च नहीं होते, रेरा अलग अलग तीन टावर का मिलेगा अगर बारह टावर हैं, और ओवर ए पीरियड ऑफ टाइम वो सात आठ साल में प्रोजेक्ट बनता है, पहला फेज़ चार साल में मिलता है, फिर छः में, फिर सात में, ऐसे बनता है। तो अब आपको टावर सेलेक्ट करना है, सेलेक्ट करना है और फ्लोर सेलेक्ट करना है, ये वाली बात है। तो बिल्डर जब भी बनाता है वो इस तरह बनाता है कि जब भी जो माल बेचे उसकी, जब भी आप खड़े हों और मैं सेल्स वाला हूँ या कोई सेल्स वाला हो, तो वो आपको किसी भी चीज़ की कुछ अच्छा ही बता दे और आप उसको बुराई बताओ और वो आपको अच्छा ही बता दे। तो अगर आप फ्लोर लेना चाहते हैं, जैसे आपको फ्लोर में फेसिंग भी देखनी पड़ेगी, क्योंकि it's not about कि मेरे को आठवां फ्लोर चाहिए, दसवां फ्लोर चाहिए, आपको फेसिंग भी तो देखनी है। अब फेसिंग, क्योंकि जो चीज़ अवेलेबल है, आपको चाहिए मिडिल फ्लोर, पर मिडिल फ्लोर में फेसिंग ठीक नहीं मिल रही, किसी में कुछ नहीं मिल रहा, this is how it will be. Direction में अगर आपको धूप चाहिएगी तो आपको व्यू नहीं मिलेगा, व्यू मिलेगा तो उसमें धूप नहीं आ रही होगी, ये भी एक फैक्ट है। पर फिर भी कौन सा लें, तो मैं आपको लेटेस्ट ट्रेंड्स बता रहा हूँ कि क्या हो रहे हैं। नॉर्थ इंडिया में हिस्टोरिकली रहा था कि लो राइज पे पीएलसी होती थी, लो जो नीचे वाले फ्लोर्स होते हैं, और मुंबई में ऊपर वालों में होती थी, क्योंकि मुंबई में कचर पचर रहती थी, जितना ऊपर जाता था उतनी आवाज़ कम आती थी, उतना व्यू देखने को मिलता था, और समंदर तो उसको देखने को मिलता था अगर समंदर फेसिंग ही है मुंबई जैसे सारा, अगर वेस्ट साइड का कोई ले तो जो हाई हाई है, जो ऊपर देख सके, तो वहाँ उस तरह होता था, नीचे उनका शोर शराबा होता था। नॉर्थ इंडिया में उल्टा था। अब नॉर्थ में भी ये चीज़ चेंज हो रही है, नॉर्थ में भी लोग ऊपर की तरफ जा रहे हैं कि अगर हाई राइज में रहना है तो हाई पे ही जाएं, क्योंकि जो लो राइज वाले कई लोग होते हैं तो भी आजकल चार मंजिल वाले भी तो कई बने हुए हैं, उनमें जाके रह लो आप, ठीक है। तो बड़े हाई राइजेज में आपको देखना है, मैं कुछ फैक्ट्स बताऊंगा आपको। पहली, दूसरी, तीसरी मंजिल पे एम्बिएंट शोर आता है, तो जब आप इसको रिजेक्ट करते हैं तो आपको बताया जाएगा कि जी ये तो विंडोज़ हमारी साउंड प्रूफ है, तो वो चीज़ आपकी वहाँ ख़त्म होगी। फिर आपको बताया जाएगा अगर आप दसवां बारहवां फ्लोर ले रहे हैं तो लेना चाह रहे हैं जैसे, तो भी दसवें बारहवां फ्लोर जी बहुत अच्छा है, क्योंकि आठवीं सातवीं मंजिल तक मक्खी मच्छर आते हैं, उसके बाद मक्खी मच्छर नहीं आते। कोई लिफ्ट में आ जाए तो भी वो उड़ जाता है, लेफ्ट राइट हो जाता है। चौदह पंद्रह मंजिल के बाद आवाज़ आनी बिल्कुल बंद हो जाती है नीचे की, बिल्कुल आवाज़ कम हो जाती है, सेरेनिटी बढ़ जाती है अपने माइंड में। जैसे अभी आप मुझे सुन रहे हो ना, तो ये ऐसे करो और ऐसे कर लो, the moment you do this ना, वैसे ही कितनी शांति होगी। आप ऐसे करो, एकदम एकदम रिलैक्सेशन फील होती है, ठीक है। और उससे ऊपर चले जाते हैं तो आपका व्यू होता है। पंद्रह, बीस, पच्चीस, तीस मंजिल पे हवा बहुत अच्छी आती है। बारह, चौदह, पंद्रह मंजिल के बाद धूल मिट्टी अगर कहीं उड़ रही है रोड की और इसकी, वो भी ऊपर नहीं पहुंचती, वो भी उसके नीचे सौ फुट सॉरी पचास फुट तक, पचास, दस, पाँच, सौ फुट तक रहती है, यानी दस बारह मंजिल तक, ठीक है। तो उसके ऊपर वो भी ज़्यादा नहीं जाती। तो ये एडवांटेजेस हैं। अब इसमें अब लोग कहते हैं मिडल फ्लोर, तो मिडल फ्लोर बोलना इज़ नो मीनिंग बिकॉज चालीस मंजिल की चीज़ है या बीस मंजिल की चीज़ है, क्योंकि बीस मंजिल का मिडल फ्लोर तो होगा आठ से बारह मंजिल और चालीस फ्लोर का मिडल फ्लोर होगा बीस से तीस मंजिल, बीस से पच्चीस मंजिल। तो इसको मिडल फ्लोर कहना, और लोग कहते हैं हायर लोअर, क्योंकि जब फ्लोर्स ही चेंज होते जा रहे हैं। अब बुर्ज खलीफा के अंदर कौन सा मिडल फ्लोर अच्छा है, लोअर फ्लोर अच्छा है, उसका तो लोअर फ्लोर भी चालीसवीं तीसवीं मंजिल निकलेगा, ठीक है। तो you have to understand कि हाइट कितनी लेनी है। कई लोग बोलेंगे कंसिडरेशन के अंदर कि यार हम बालकनी में जाते हैं तो चक्कर आएंगे मेरे को, तो वो चक्कर नहीं आते आज के दिन। रीज़न उसका बताऊंगा कि हवा में लटकी हुई बालकनी नहीं है। तो अगर सपोज पहले क्या होता था, ये बिल्डिंग थी तो ये ऐसे बालकनी खुली होती थी, जैसे घरों में होती है हुड्डा सेक्टरों में, या देखो बालकनी में आप खड़े होगे लेफ्ट भी दिखता है राइट भी दिखता है, और ऐसे टंगे वाली फीलिंग आती है, पुरानी सोसाइटियों में भी होता है। लेकिन जो आज की बन रही है उसमें यहाँ भी कवर्ड है, तो आपको ऐसा लग रहा है कि बस इधर ना शीशा नहीं लगाया, नहीं तो ये भी कमरा बन जाता, तो कमरा टाइप फीलिंग ही आती है, तो चक्कर नहीं आता। ऊपर से रेलिंग की हाइट उन्होंने फोर एंड हाफ फीट तक कर दी है, तो जब छाती तक रेलिंग आ जाती है आपकी तो उतना भय नहीं लगता। और उसका भी मैं एक टोटका बता देता हूँ कि जो गमला होता है, एक छः फुट की साढ़े पाँच फुट की बांग में, तो गमला रेलिंग के पास रख लो, तो एकदम रेलिंग के ऐसे टच मत करो। अगर एक फीट पीछे रहोगे तो ये जो एंगल है कम रहता है, तो चक्कर नहीं आता। बहुत मेरे कंसल्टेशन में आते हैं कि पेरेंट्स आ रहे हैं उनको चक्कर आते हैं, वो मैंने उनको बताया कि भाई ये नहीं, पहले तो you get use to it, शुरू में एक दो बार अजीब लगता है, उसके बाद अच्छा लगने लग जाता है। तो जिनको भी पहले अपने मम्मियाँ उम्र भर रही हैं दिल्ली के सेकेंड फ्लोर में, कालका जी में, ठीक है, तो या ग्रेटर कैलाश में या कहीं, अब वो यहाँ आ रही हैं पच्चीसवीं मंजिल में, तो मम्मी जी को तो इनिशियली तो लगेगा, पर वो इनिशियली तो दो तीन बार जहाज़ में बैठता है, कोई पहली बार वहाँ भी लगता है, उसके बाद आदमी यूज टू हो जाता है। तो उसका यूज टू करने का ये तरीका बता रहा हूँ मैं। मम्मी जी की हाइट ही साढ़े पाँच फुट है, साढ़े पाँच तो लंबी हो जाती है, पाँच फुट हाइट है, साढ़े चार फुट की रेलिंग है, तो मतलब वो तो एफर्ट लगाना पड़ेगा उसमें से अगर जाना है कहीं, ठीक है। तो इस तरह के इश्यूज नहीं है। हायर फ्लोर्स प्रेफर करे जा रहे हैं, आने वाले टाइम में हायर फ्लोर्स प्रेफर करे जाएंगे। यंगस्टर्स हायर फ्लोर्स प्रेफर कर रहे हैं। यंगस्टर्स आज के दिन उनको प्राइवेसी लगती है, चिल्लम चिल्ली करो तो बहुत आवाज़ें ना उनकी जाती कहीं पे, ना उनकी उनको आती कहीं से, ये भी एक देखा गया है, ठीक है। एंड प्राइवेसी भी रहती है, ठीक है, ऊपर ऊपर वाले फ्लोरों में लोगों को अच्छा लगता है, ठीक है। तो मोर प्रीमियम आने वाले टाइम्स में हायर फ्लोर्स में रहेगा।
एंड पर्सनली मैं भी अगर नॉर्मली बताता नहीं, मैं भी हायर फ्लोर्स प्रेफर करता हूँ but then project to project that thing can change also depending on कि अगर आप इनर वाला ले रहे हैं तो अगर इनर आपको ब्यूटी देखनी है स्विमिंग पूल की और गार्डन की और उसकी, फिर देन चौथी, पांचवी मंजिल, छठी मंजिल से ऊपर लेने का फ़ायदा नहीं, क्योंकि फिर वो कुआँ टाइप दिखता है। तो अगर आपको आउटर फोर्सिंग लेना है तो फिर आप हायर फ्लोर लो। आपको इनर फेसिंग लेना है जहाँ उसको देखो दो तरह की एनवायरनमेंट होता है, control environment, uncontrolled. Control environment होता है अंदर का, प्रोजेक्ट के अंदर का कंट्रोल्ड एनवायरनमेंट है, आपको जो दिख रहा है वो चेंज नहीं हो रहा, मतलब वो वहीं स्विमिंग पूल है, वो क्लब हाउस है, वो गार्डन है, वो पार्क है, बच्चे खेल रहे हैं, वो व्यू हमेशा वैसा ही रहने वाला है। बाहर का व्यू लैंडस्केप चेंज होता रहेगा, कभी कुछ आ गया, कभी कुछ आ गया, कभी कुछ आ गया, and sometimes you are not very sure कुछ भी आ सकता है, ठीक है, सरप्राइज होता है। दस से बारह मंजिल के ऊपर स्मेल नहीं आती किसी तरह की, अगर कोई किसी का नाला पास में जा रहा है या कुछ और इश्यूज हो रहे हैं, सातवीं आठवीं मंजिल से ऊपर वो वाली इश्यूज वो होने लगते हैं रिजॉल्व, ठीक है, आवाज़ नहीं आती। तो बाहर जो अनकंट्रोल एनवायरनमेंट है कि आज पता नहीं, समझ नहीं आ रहा क्या है, कल को क्या आ जाए पता नहीं, और मेरा व्यू ना ब्लॉक हो जाए हो जाए, तो ऊपर की हाइट वाली चीज़ें सेफ होती हैं अगर बाहर ले रहे हो। अंदर अगर ले रहे हो तो आप लोअर ले सकते हो, क्योंकि अंदर में क्या है, कई लोग, जैसे मैंने देखा है कई बहुत अच्छे से कॉन्डोमिनियम अभी जो अंडर कंस्ट्रक्शन है द्वारका एक्सप्रेस वे पे जो बन के तैयार है, जहाँ कुछ लोग भी रह रहे हैं, अब उनके सेकंड थर्ड फ्लोर पे जाओ तो स्टेडियम टाइप सा दिखता है और स्विमिंग पूल दिखता है, और स्टेडियम कौन से वाले में बना हुआ है बताओ, जी के क्वेश्चन, ठीक है, तो वो बहुत ही प्यारा लगता है बिकॉज वो आई व्यू के साथ दिखता है। तो कंसिडरेशन ये है कि अगर अंदर का एंजॉय करना है आपको मामला तो लोअर फ्लोर लो, ठीक है, या मैक्सिमम मिडिल तक जाओ, और अगर हायर लेने हैं तो फिर बाहर का देखो या धूप देखो, ठीक है। तो you should get three four things में से एटलीस्ट वन थिंग। बिल्डर का एम होता है ऐसी चीज़ बनाना कि सारे एक फ्लोर, एक ऐसा टावर नहीं बनाएगा वो कि व्यू भी दिख जाए, धूप भी आ जाए और मज़ा भी आ जाए और मतलब कंट्रोल एनवायरनमेंट भी हो और डायरेक्शन भी ठीक हो, सारी चीज़ें एक में नहीं डालेगा वो। क्योंकि जब आप आके उसकी कोई निंदा करेंगे यार इसमें ये नहीं है, तो बोलेगा सर इसमें तो देखो ये तो है ना, ये है, पर सर इसमें तो ये नहीं है। तो वो इस तरह की ही चीज़ें बनाई जाती हैं, इसे ही दिमाग कहते हैं, ठीक है। आपको सारी चीज़ें एक में नहीं मिलेंगी, आप ही को चूज़ करना पड़ेगा। पर आज के दिन अगर थ्री साइड ओपन फ्लैट है कहीं से सपोज, तो उसमें फिर धूप का issue sorted out, direction and view sorted out. And ज़्यादातर बिल्डर्स वही कह रहे हैं, कहते हैं सर ड्राइंग रूम से कुछ दिख रहा है आपको, बेडरूम से कुछ दिख रहा है, उस बालकनी से कुछ दिख रहा है, वहाँ धूप सुबह आएगी, वहाँ थोड़ी शाम को आएगी, वहाँ ऐसे आएगी, यहाँ से ये दिखेगा, वहाँ से वो दिखेगा। तो ज़्यादातर कलाकार ऐसे ही बना रहे हैं। तो येस, ये है एक मतलब फैक्टर, और मेरे हिसाब से कोई फैक्टर नहीं है, ये भी एक फैक्ट है, ठीक है। तो क्योंकि कई बार क्या कोई सा मिल जाए वो भी बहुत इंपॉर्टेंट है, पर बिल्कुल ही आपको चॉइस के अगेंस्ट मिल रहा है तो फिर अलग बात है, अदरवाइज बहुत ज़्यादा फ़र्क नहीं है, क्योंकि बिल्डर ने हर चीज़ में कुछ ना कुछ दे रखा है, and you will win some और you will lose some. मतलब आप अगर कोई फ्लोर चूज़ कर रहे हो तो मैं उसमें पांच कमियां निकाल दूंगा, फिर आपका मोराल जब लो हो जाएगा तो मैं पांच अच्छी चीज़ बता दूंगा, फिर आपका फिर मूड बन जाएगा। ये मतलब this is how things are planned, ये समझना चाहिए। क्लैरिटी गिवर मैं नंबर वन इंडिया का, मैं ही बताऊंगा ये बात, अदरवाइज लोग इस तरह इतनी तरह से नहीं बताएंगे। कुछ भी खराबी है तो अच्छा ही बता देंगे, आप ज़्यादा कूद रहे हो इसमें अच्छा ही तो ख़राब बता देंगे, तो ये होता है। तो उसको आपको देखना है कि सारी चीज़ में है ही ऐसा, वो बना ही ऐसा है, वो परफेक्ट चीज़ जो आप सारे टिक मारना चाहते हो वो नहीं मिलेगी आपको। Thank you very much.